सो हेलो फ्रेंड, अगर 2021 में आप एक न्यू कार खरीदने का पूरा विचार बना रहे हैं, आज की ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको ऐसी गाड़ियों के बारे में बताने वाला हूं जो कि 2021 में कंफर्म है कि लॉन्च होने वाली है। तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहे और इसी तरह की गाड़ियों से रिलेटेड न्यू न्यू वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी। तो आज हम टॉप एट गाड़ी की बात करने वाले हैं जो कि जो कि 2021 में इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में लॉन्च होने वाली है। तो सबसे पहले बिना किसी देरी के एट नंबर वाली गाड़ी की बात करें तो वो है Hyundai की अल्कजार। Hyundai motor अपनी सेवन सीटर प्रीमियम SUV का काफी जल्दी यानी इसी महीने जून के महीने में इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में लॉन्च करने वाली है। ये बेसिकली Hyundai Creta का सेवन सीटर वर्जन है जो कि काफी ज्यादा मच अवेटेड है एंड काफी लोग इसका काफी समय से इंतजार कर रहे हैं। अभी कुछ ही दिनों पहले इसका कंपनी ने एक टीजर भी लॉन्च किया है जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। ओवरऑल डिजाइन लुक की बात करें तो फ्रंट से गाड़ी आपको थोड़ी बहुत माइनर चेंजेस दिख सकते हैं Hyundai Creta से, बाकी एज it is आपको सेम ही मिलने वाला है इसका फ्रंट लुक, लेकिन रियर सेक्शन आपको कंप्लीटली डिफरेंट देखने को मिलने वाला है। रियर में आपको काफी ज्यादा चेंजेस देखने को मिलने वाले हैं क्योंकि ये एक सेवन सीटर वर्जन है और इसकी जो डायमेंशन है वो काफी ज्यादा है Hyundai Creta के मुकाबले। इसमें आपको six seater option and seven seater option दोनों ऑप्शन मिलने वाले हैं, जिसमें सिक्स सीटर में आपको मिडल में दो कैप्टन सीट्स मिलेगी और सेवन सीटर में आपको सिंपल जो सीट्स आती है वो मिलने वाली है। इंटीरियर में आपको कोई मेजर चेंजेस देखने को नहीं मिलने वाले, जो Hyundai Creta में आता है वही आपको देखने को मिलने वाले हैं। इसमें आपको डुअल टोन कलर ऑप्शन देखने को मिलने वाला है। इसमें आपको कंप्लीटली न्यू एलॉय व्हील्स देखने को मिलने वाला है Hyundai Creta, साथ ही इसमें आपको फुट स्टेप भी देखने को मिलने वाला है। बाकी गाड़ी काफी शानदार एंड काफी स्पेशियस रहने वाली है। इंटीरियर में कंपनी कुछ माइनर फीचर्स को एड ऑन कर सकती है, जैसे कि इसमें 360 डिग्री कैमरा कंपनी इसमें दे सकती है। बाकी इसमें आपको कोई ऐसे मेजर चेंजेस देखने को नहीं मिलने वाले। बाकी ये गाड़ी दिखने में आपको काफी बड़ी एंड काफी चौड़ी लग सकती है। इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में ये गाड़ी टाटा सफारी आने वाली XUV seven hundred and MG Hector plus को कड़ा कंपटीशन देने वाली है। प्राइसिंग की बात करें तो इसकी प्राइसिंग 16 लाख रुपीस से स्टार्ट हो सकती है। साथ ही ये जून के महीने में लॉन्च होने वाली है और अभी एक दो हफ्ते में इसकी प्राइसिंग भी आपको देखने को मिल जाएगी एंड साथ ही इसकी जो ऑफिशियल बुकिंग है वो भी काफी जल्दी स्टार्ट हो जाएगी। और इस गाड़ी में आपको Hyundai Creta वाले ही तीन जो इंजन ऑप्शन आते हैं, 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन, 1.6 लीटर डीजल इंजन एंड जो टर्बो पेट्रोल इंजन आता है Hyundai Creta में, वो आपको तीन इंजन ऑप्शन इस गाड़ी में देखने को मिलने वाले हैं। तो सेवन नंबर वाली गाड़ी की बात करें तो वो है Volkswagen की टाइगन। तो काफी जल्दी प्रीमियम कॉम्पैक्ट SUV सेगमेंट में, यानी कि जो गाड़ी इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में 10 से 18-19 लाख के बीच में आती है, उस सेगमेंट में काफी न्यू कारें लॉन्च होने वाली है। उसमें से एक नाम है Volkswagen Taigun. ये बेसिकली एक प्रीमियम कॉम्पैक्ट SUV है जो कि काफी जल्दी इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में लॉन्च होने वाली है। इसमें आपको काफी शानदार एंड काफी प्रीमियम फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। ये जो गाड़ी है ये डेवलप की जाएगी स्कोडा के AOIN platform पे, जिसपे आने वाली स्कोडा कुशाक भी बेस्ड है। इसके फ्रंट में आपको काफी ज्यादा क्रोम का यूज देखने को मिलने वाला है। साथ ही इसमें आपको काफी बड़ी ग्रिल वॉक्सवैगन के लोगों के साथ देखने को मिलने वाली। इसमें आपको LED DRLs, LED headlamps के साथ एक सिल्वर कलर की स्किड प्लेट देखने को मिलने वाली है। इसकी जो फ्रंट में फॉग लैम्प है उसके ऊपर क्रोम थोड़ा वर्क देखने को मिलने वाला है। इसमें आपको काफी शानदार 18 इंच के काफी प्रीमियम दिखने वाले diamond cut black and silver dual tone colour के एलॉय व्हील्स देखने को मिलने वाले हैं। लेंथ की बात करें तो इसकी लेंथ आपको 4216 mm रहने वाली है। व्हील बेस आपको 2651 mm देखने को मिलने वाला है। इंजन की बात करें तो इसमें आपको 1.0 लीटर का turbo GDI turbo petrol engine देखने को मिलने वाला है, जो कि आपको 110 पीएस की पावर एंड 175 एनएम का मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करके देगा। साथ ही इसमें आपको 1.5 लीटर का टर्बो टीएसआई पेट्रोल इंजन देखने को मिलने वाला है, जो कि आपको 150 पीएस की पावर एंड 250 एनएम का टॉर्क देगा। ये गाड़ी उनके लिए है जो कि एक फन टू ड्राइव, एक शानदार पावर वाली गाड़ी लेना चाहते हैं। इसमें आपको इंटीरियर भी काफी प्रीमियम फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। इसमें आपको digital instrumental cluster, completely new Volkswagen के स्टीयरिंग व्हील, साथ ही इसमें आपको कंप्लीटली न्यू इंटीरियर देखने को मिलने वाला है येलो कलर की बेजिंग के साथ। इसमें आपको 7 इंचेस का touch infotainment system, automatic AC, 360 degree camera, panoramic sunroof, wireless charging, electronic hand brake के साथ कई प्रीमियम फीचर्स इसके इंटीरियर में आपको देखने को मिलने वाले हैं। प्राइसिंग की बात करें, इसकी प्राइसिंग टेन लाख फिफ्टी थाउजेंड से स्टार्ट रहने वाली है। साथ ही इसमें आपको काफी प्रीमियम फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। लॉन्चिंग की बात करें तो ये अगस्त टू सितंबर के मंथ में इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में लॉन्च होने वाली है। सिक्स नंबर की गाड़ी की बात करें तो वो है Skoda Kushaq. Skoda Kushaq premium compact SUV है जो कि Hyundai Creta and Kia Seltos वाले सेगमेंट में लॉन्च होने वाली है एंड ये वॉक्सवैगन टाइगन की भी कॉम्पिटिटर रहने वाली है। ये जो गाड़ी है काफी प्रीमियम फीचर्स एंड काफी शानदार डिजाइन लुक्स के साथ इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में लॉन्च होने वाली है। ये जो गाड़ी है इसके कॉन्सेप्ट को कंपनी ने 2020 में जो ऑटो एक्सपो हुआ था उसमें शोकेस किया था स्कोडा विजन इन नाम से, लेकिन अब कंपनी इसके प्रोडक्शन रेडी वर्जन को कुशाक नाम के साथ जल्दी इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में लॉन्च करने वाली है। अभी कुछ ही दिनों पहले इसको कंपनी ने रिवील्ड भी किया था और ये जो गाड़ी है ये डेवलप की जाएगी M Q B A O I platform पे। साथ ही इसके जो ओवरऑल डिजाइन एंड लुक्स देखे काफी ज्यादा क्लासिक, काफी एजी एंड काफी प्रीमियम देखने लगती है। साथ ही इसमें आपको काफी प्रीमियम फीचर्स, इंटीरियर, एक्सटीरियर देखने को मिलने वाला। फ्रंट में आपको स्कोडा की जो सिग्नेचर ग्रिल है वो देखने को मिलने वाली स्कोडा के लोगों के साथ। इसमें आपको एलईडी डीआरएल्स देखने को मिलने वाले, उसी के जस्ट नीचे प्लेसमेंट में आपको फॉग लैंप्स देखने को मिलने वाले। फ्रंट में आपको स्किड प्लेट देखने को मिलने वाली है, बिग एयर इनटेक देखने को मिलने वाले। साथ ही इसमें आपको मशीन कट सिल्वर कलर के एलॉय व्हील्स देखने को मिलने वाले हैं। इसमें आपको पैनोरामिक सनरूफ देखने को मिलने वाला है। इंटीरियर में completely new digital instrumental cluster देखने को मिलने वाला है। साइड में आपको एरोडायनेमिक्स की लाइनें देखने को मिलने वाली, जो कि इस गाड़ी को काफी ज्यादा प्रीमियम बनाता है। इसमें आपको 1 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन देखने को मिलने वाला है, जो कि 113 bhp की पावर जनरेट करेगा एंड 175 एनएम का टॉर्क जनरेट करेगा। इसमें आपको 1.5 लीटर का डीजल इंजन भी कंपनी ऑफर कर सकती है, जो कि आपको 148 bhp की पावर जनरेट करेगा, जो कि आपको 250 एनएम का टॉर्क जनरेट करेगा। तो अब बात करते हैं फिफ्थ नंबर पे आने वाली गाड़ी की, तो वो है महिंद्रा की X U V three hundred facelift. काफी जल्दी इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में महिंद्रा अपनी एक्स यू वी थ्री हंड्रेड के फेसलिफ्ट को लॉन्च करने जा रही है। इसे काफी बार टेस्टिंग के दौरान भी स्पोर्ट किया गया था और अभी कुछ ही दिनों पहले इसकी जो एडवर्टाइजमेंट के दौरान कुछ फोटोज लीक भी हो गए थे। तो ऐसा मान सकते हैं कि कंपनी इसे काफी जल्दी लॉन्च करने वाली है। इसमें आपको काफी प्रीमियम फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। फ्रंट में कंपनी ने इसमें कुछ माइनर से चेंजेस किए, क्योंकि ये एक बेसिकली फेसलिफ्ट है, एक न्यू जनरेशन नहीं है, तो इसमें आपको इतने मेजर तो नहीं, लेकिन थोड़े बहुत चेंजेस देखने को मिलने वाले हैं। इंटीरियर में भी आपको काफी प्रीमियम फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं, जैसे कि इसमें कंपनी सनरूफ को एड ऑन करने वाली है, इसमें कंपनी काफी अच्छे सेफ्टी फीचर्स को एड ऑन करने वाली है। फ्रंट में आपको कंप्लीटली न्यू एलईडी डीआरएल्स के साथ फॉग लैंप्स, हेडलाइट्स देखने को मिलने वाली है। ग्रिल भी कंपनी थोड़ा बहुत चेंज कर सकती है। रियर सेक्शन में भी कंपनी माइनर चेंजेस करने वाली है, कोई मेजर चेंजेस कंपनी नहीं करने वाली है। साथ ही इसके इंटीरियर में आपको सेवन सीटिंग का ऑप्शन देखने को मिलने वाला है एंड इसमें आपको automatic climate control AC, new touch infotainment system देखने को मिलने वाला है। प्राइसिंग की बात करें तो इसकी प्राइसिंग nine lakh fifty thousand rupees से स्टार्ट हो सकती है। बाकी लॉन्चिंग की बात करें तो ये जुलाई तक इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में लॉन्च हो सकती है। फोर्थ नंबर गाड़ी की बात करें तो वो है टोयोटा की बेल्टा, यानी कि जैसा कि आप जानते हैं टोयोटा और मारुति सुजुकी के बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ था उसमें कंपनी ने दो गाड़ियों को लॉन्च कर दी है इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में रीबेजिंग के साथ, यानी कि मारुति सुजुकी की गाड़ियां हैं वो टोयोटा रीबे, रीबेजिंग के साथ रीलॉन्च कर रहे हैं। जैसे कि कंपनी ने अभी कुछ दिनों पहले बलिनो को टोयोटा ग्लेंजा के नाम से रीबेजिंग के साथ लॉन्च किया था, जिसमें कंपनी ने ग्रिल को चेंज किया था और जो एलो व्हील्स की डिजाइन है उसको थोड़ा बहुत चेंज किया था और इंटीरियर में कंपनी ने कोई मेजर चेंजेस नहीं किया, लेकिन स्टीयरिंग व्हील पे टोयोटा का लोगो दिया था। उसी सीरीज में कंपनी ने अर्बन क्रूजर नाम से जो मारुति सुजुकी की विटारा ब्रेजा है उसे रीबेज वर्जन के साथ लॉन्च किया था। तो इसी सीरीज में कंपनी दो और गाड़ियों को रीबेजिंग के साथ इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में लॉन्च करने वाली है, जिसमें पहली गाड़ी की बात करें तो वो है टोयोटा बेल्टा, जो कि मारुति सुजुकी सियास का ही रीबेज वर्जन है। इसमें आपको कोई मेजर चेंजेस देखने को नहीं मिलने वाले, इसमें सिर्फ थोड़ा बहुत कॉस्मेटिक चेंजेस कंपनी कर सकती है। जैसे फ्रंट में कंपनी ने जो ग्रिल है उसमें टोयोटा की बेजिंग दे दी है, साथ ही इसमें आपको टायर पे टोयोटा की बेजिंग देखने को मिलने वाली, एलो व्हील्स पे, साथ ही इंटीरियर में आपको स्टीयरिंग व्हील पे टोयोटा की बेजिंग देखने को मिलने वाली है। जो नया नाम इसको मिलने वाला वो है बेल्टा। इसे टेस्टिंग के दौरान स्पोर्ट किया गया था और ऐसा माना जा रहा है कि ये भी काफी जल्दी इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में लॉन्च होने वाली है। इसमें भी आपको 1.3 लीटर का पेट्रोल इंजन देखने को मिलने वाला है। साथ ही इस गाड़ी में आपको कोई एज सच मेजर चेंजेस देखने को नहीं मिलने वाले, लेकिन अगर आप मारुति की नहीं टोयोटा की गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो ये गाड़ी आपके लिए काफी अच्छा ऑप्शन रह सकती है। प्राइसिंग की बात करें तो प्राइसिंग थोड़ी बहुत बढ़ सकती है, तो इसकी प्राइसिंग एट लाख रुपीज से स्टार्ट हो सकती है इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में और ये भी अगस्त के आसपास इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में लॉन्च हो सकती है। साथ ही इस सीरीज में कंपनी अपनी वैगनआर का भी एक रीबेज वर्जन के साथ इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में टोयोटा के नाम से लॉन्च करने वाली है, जिसकी फोटो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, जिसे टेस्टिंग के दौरान स्पोर्ट किया गया था। फोर्थ नंबर वाली गाड़ी की बात करें तो वो है मारुति सुजुकी सिलेरियो फेसलिफ्ट। तो मारुति सुजुकी अपने सिलेरियो के फेसलिफ्ट को काफी जल्दी इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में लॉन्च करने वाली है। ऐसा माना जा रहा है कि कंपनी इसे इस साल दिवाली के फेस्टिवल के आसपास लॉन्च कर सकती है। इसे टेस्टिंग के दौरान भी काफ़ी बार स्पोर्ट किया गया था और मीडिया में भी काफ़ी बार इसकी न्यूज़ सामने आई है। तो बेसिकली कंपनी इसका एक न्यू जनरेशन वेरिएंट लॉन्च करने वाली जो कि कंप्लीटली डिफरेंट रहेगा करंट जनरेशन वेरिएंट से। इसमें आपको काफ़ी शानदार प्रीमियम फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। साथ ही कंपनी गाड़ी में थोड़े से कॉस्मेटिक चेंजेस के साथ साथ इसमें जो डायमेंशंस को थोड़ा बढ़ा सकती है। इंटीरियर में आपको काफ़ी चेंजेस देखने को मिलने वाले हैं। मेजर चेंजेस की बात करें तो इसमें आपको big touch infotainment system, digital instrumental cluster, automatic AC के साथ साथ इसमें आपको कंपनी न्यू कलर स्कीम के साथ इंटीरियर को प्रोवाइड कर सकती है। साथ ही इसके एक्सटीरियर में आपको completely in front new grille, LED DRLs के साथ new headlamp, completely new fog lamps, new bumper design के साथ कंप्लीटली न्यू एलॉय व्हील्स देखने को मिलने वाले हैं। प्राइसिंग की बात करें तो इसकी प्राइसिंग फोर लाख रुपीज से स्टार्ट हो सकती है इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में एंड साथ ही कंपनी इसे न्यू कलर ऑप्शंस के साथ भी लॉन्च कर सकती है। थर्ड गाड़ी की बात करें तो वो है Skoda Octavia two zero two one. Skoda Auto India जल्दी अपनी premium sedan car Skoda Octavia के न्यू जनरेशन को काफी जल्दी इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में लॉन्च करने वाली है। ऐसा माना जा रहा है कि स्कोडा ऑक्टेविया को भारतीय बाजार में अप्रैल के आखिर में लॉन्च करने की योजना बनाई जा रही थी। कोरोना महामारी के चलते इसकी लॉन्चिंग मई के महीने में नहीं करके इसे जून के महीने में करने वाले हैं और ऐसा माना जा रहा है कि 10 जून को ये गाड़ी इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में लॉन्च होने वाली है। स्कोडा ऑटो इंडिया ने बुधवार को सोशल मीडिया के जरिए 2021 स्कोडा सीडैन की लॉन्च की नई तारीख की घोषणा की थी। ट्विटर पर स्कोडा ने लिखा था कि ऑल न्यू ऑक्टेविया एक शानदार कॉम्बिनेशन है, शानदार डिजाइन है और बेजोड़ सुरक्षा, सहज टेक्नोलॉजी, दमदार परफॉर्मेंस और ज्यादा जगह और आराम प्रदान करती है। साथ ही 10 जून को इसकी लॉन्चिंग कंफर्म है। स्कोडा ऑक्टेविया सीडान भारत में सबसे लोकप्रिय कार है स्कोडा की। कंपनी ने फोर्थ जनरेशन स्कोडा ऑक्टेविया का ग्लोबल डेब्यू दो साल पहले कर दिया था, लेकिन भारतीय ग्राहकों के लिए एक साल तक इंतजार करना पड़ा। इसे कई महीनों के स्कोडा ने बताया और स्कोडा का जो प्रोडक्शन है वो कंपनी काफी समय से कर रही है औरंगाबाद में। नई स्कोडा ऑक्टेविया को पहली बार 2019 के आखिर में इंटरनेशनल मार्केट में उतारा था, लेकिन जिसके बाद कुछ वैश्विक बाजारों में भी इसे उतारा गया। स्कोडा ऑक्टेविया अब इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में भी लॉन्च होने जा रही है। इसमें आपको काफी प्रीमियम फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। इसमें कंपनी कंपनी का एक न्यू जो एम क्यू बी प्लेटफॉर्म है उस पर डेवलप करने वाली है। पिछले साल जो करंट जनरेशन स्कोडा ऑक्टेविया जो कि लॉन्च अभी डिसकंटिन्यूड कर दी गई है, वो बेसिकली काफ़ी छोटी थी। जो करंट जनरेशन, जो न्यू जनरेशन स्कोडा ऑक्टेविया जो काफ़ी जल्दी लॉन्च होने वाली है, उसमें आपको 19 mm की ज़्यादा लेंथ मिलेगी, 15 mm ज़्यादा विड्थ मिलेगी, जिसमें आपको काफ़ी ज़्यादा स्पेस एंड काफ़ी ज़्यादा आराम मिलने वाला है। इसमें आपको 2.0 लीटर का T S I turbocharge petrol engine देखने को मिलने वाला है, जो कि 190 बी एच पी की पावर जनरेट करेगा। उसी के साथ इसमें आपको 7 स्पीड का डुअल क्लच गियरबॉक्स देखने को मिलने वाला है। इस गाड़ी के इंटीरियर में भी आपको काफी प्रीमियम फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। प्राइसिंग की बात करें तो इसकी प्राइसिंग 20 लाख रुपीज से स्टार्ट होने वाली है। तो अब बात करते हैं सेकंड नंबर पर अपकमिंग गाड़ी की, तो वो है tata की एच बी एक्स। तो टाटा मोटर्स काफी जल्दी अपनी प्रीमियम एंट्री लेवल suv और मिड साइज suv tata HBX को काफी जल्दी इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में लॉन्च करने की तैयारी कर रही है। अभी इसके प्रोडक्शन रेडी वर्जन को हाल ही में स्पोर्ट किया था, जिसमें इसकी ढकी हुई नहीं थी और इसके जो फ्रंट में कुछ डिजाइन एलिमेंट्स है, इसके जो एलो व्हील्स की डिज़ाइन है वो दिख गई थी। तो ऐसा माना जा रहा है कि कंपनी इसके जो प्रोडक्शन रेडी वर्जन SUV है उसकी काफ़ी जोरों शोरों से टेस्टिंग कर रही है, जिससे काफ़ी जल्द इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में लॉन्च होने जा रही है। इसमें आपको काफ़ी प्रीमियम फीचर्स, काफ़ी मेजर फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। इसे आप मिनी हैरियर भी कह सकते हैं, क्योंकि इसके फ्रंट की डिज़ाइन आपको थोड़ी बहुत हैरियर से सिमिलर लग सकती है, लेकिन जो रियर सेक्शन है वो थोड़ा डिफरेंट लग सकता है। इस गाड़ी को कंपनी ने ऑटो एक्सपो 2020 में शोकेस किया था, जिसमें ये गाड़ी काफी शानदार लगती थी। जो इसका कॉन्सेप्ट वर्जन है उससे ये 90% सिमिलर है इसका प्रोडक्शन रेडी वर्जन। इसके फ्रंट में आपको काफी शानदार लुक देखने को मिलने वाला है, जो कि इसमें कंपनी की जो न्यू डिजाइन लैंग्वेज है वो आपको देखने को मिलने वाली। हैरियर की तरह इसमें आपको अपसाइड में बोनट के साथ जुड़े हुए एलईडी देखने को मिलने वाले, उसके नीचे आपको हेडलैम्प्स देखने को मिलने वाला है और साथ ही बम्पर पे आपको फॉग लैम्प्स देखने को मिलने वाले हैं। जो टायर की एलो व्हील्स की डिजाइन है वो भी काफ़ी शानदार दी गई है। साथ ही इसके आपको रियर सेक्शन में भी काफ़ी शानदार हनीकॉम्ब पैटर्न के साथ एलईडी टेल लाइट्स देखने को मिलने वाली। इंटीरियर में कंपनी ने इसमें सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर दिया है, जो कि आपको टाटा अल्ट्रोज जैसा लगता है। साथ ही इसमें आपको नेक्सॉन एंड अल्ट्रोज वाली ही टच स्क्रीन बटन सिस्टम देखने को मिलने वाला है। इसमें आपको ऑटोमेटिक एक्सी भी कंपनी प्रोवाइड कर सकती है। साथ ही इसमें आपको same Nexon and Tata Tiago वाला स्टीयरिंग व्हील देखने को मिलने वाला है। कंपनी इसे सेमी प्लेटफॉर्म पर डेवलप करने वाली, जिस प्लेटफॉर्म पे टाटा अल्ट्रोज बेस्ड है, और इससे ये कंफर्म होता है कि ये गाड़ी भी ग्लोबल एनकैप सेफ्टी रेटिंग में काफ़ी अच्छे स्टार को अचीव करेगी और ये भी इंडिया की एक one of the safest car रहने वाली है, क्योंकि इस सेगमेंट में आने वाली सारी जितनी भी गाड़ी है वो बिल्कुल भी सेफ्टी फीचर्स को नहीं देती। साथ ही इसमें आपको काफी शानदार सेफ्टी फीचर्स भी मिलने वाले हैं। इसके जो ओवरऑल डिजाइन एंड लुक है एक मिनी SUV जैसा लग सकता है और बेसिकली ये मिनी SUV ही है, जो कि एक काफी शानदार एंड काफी ज्यादा अटेंशन ग्रैबिंग SUV रह सकती है इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में, क्योंकि जिस प्राइस रेंज में लॉन्च होने वाली उस प्राइस रेंज में ऐसी कोई भी गाड़ी इतने शानदार फीचर्स, लुक एंड सेफ्टी के साथ नहीं आती। तो ऐसा मान सकते हैं कि टाटा मोटर्स की ये गाड़ी काफी ज्यादा हिट रह सकती है इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में, क्योंकि लोगों को काफी कम प्राइस में काफी अच्छे फीचर्स मिल जाएंगे इस टाटा HBX में। कंपनी इसका नाम या तो टाटा टीमीरो भी रख सकती है या टाटा HBX भी रख सकती है। नाम का अभी तक कंपनी ने कंफर्म नहीं किया है। लॉन्चिंग की बात करें तो इस साल अगस्त टू सितंबर के बीच में ये इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में लॉन्च हो सकती है और इसकी प्राइसिंग की बात करें तो इसकी प्राइसिंग 4.5 लाख रुपीस से स्टार्ट हो सकती है इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में। तो फर्स्ट नंबर वाली गाड़ी की बात करें तो वो है Maruti Suzuki Vitara Brezza facelift. तो अभी कुछ ही दिनों पहले न्यूज में आया था और काफी रूमर फैले थे कि मारुति विटारा ब्रेजा का फेसलिफ्ट आने वाला है। सो मारुति विटारा ब्रेजा का न्यू जनरेशन काफी जल्दी इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में लॉन्च होने वाला है। इस साल के एंड तक, यानी कि इस साल के नवंबर दिसंबर तक ये गाड़ी इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में लॉन्च हो सकती है और ये काफी मच अवेटेड कार है। जैसा कि आप जानते हैं इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में जो sub 4 metre compact SUV segment है उसमें कंपटीशन काफी ज्यादा बढ़ गया है। ऐसे में विटारा ब्रेजा को काफी शानदार फीचर्स के साथ इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में लॉन्च होना ही है, ताकि ये अपने कंपटीशन को बीट कर सके। इसकी जो सेल्स फिगर है अभी कुछ महीनों से काफ़ी कम है कंपेरेटिवली कुछ न्यू suvs से, लेकिन कंपनी इसी को देखते हुए इसमें काफ़ी मेजर चेंजेस एंड काफ़ी प्रीमियम फीचर्स के साथ इसे एक न्यू जनरेशन के साथ इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में लॉन्च करने वाली, जिसमें आपको काफ़ी प्रीमियम फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। इसमें आपको फ्रंट में कंप्लीटली न्यू डिजाइन देखने को मिलने वाली, जिसमें आपको new LED DRLs, fog lamps के साथ new completely new grille, new bumper के साथ इसमें आपको काफ़ी प्रीमियम फीचर्स देखने को मिलने वाले। इंटीरियर में भी आप काफ़ी शानदार फीचर्स देखने को मिलने वाले। कंपनी इसमें सनरूफ को भी एड ऑन कर सकती है। साथ ही इसमें आपको digital instrumental cluster, big touch infotainment system, Android Auto and Apple CarPlay, automatic climate control AC, wireless charging के साथ और भी कई प्रीमियम फीचर्स इसमें आपको देखने को मिलने वाले हैं। इंजन की बात करें तो इसमें आपको फिएट सोर्स 1.3 लीटर का multi jet base DDIS diesel engine भी कंपनी प्रोवाइड कर सकती है। साथ ही इसमें आपको अभी आने वाला जो पेट्रोल इंजन है वो भी कंपनी रिटेन कर सकती है। इसमें कंपनी एक न्यू प्लेटफॉर्म का यूज़ करेगी, हर्टेक प्लेटफॉर्म का, जिसमें आपको इसमें काफ़ी शानदार सेफ्टी फीचर्स प्रोवाइड किए जाएंगे एंड काफ़ी शानदार बिल्ड क्वालिटी के साथ ये गाड़ी आ सकती है। इसमें आपको के सीरीज़ का 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन भी मिल सकता है। साथ ही इसमें new hybrid technology company provide कर सकती है, जिसमें आपको काफ़ी शानदार माइलेज मिल सके। रियर सेक्शन जो है वो भी कंपनी इसमें कम्प्लीटली चेंज करने वाली, जिसमें आपको काफ़ी प्रीमियम फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। साथ ही रियर सेक्शन में आपको कंप्लीटली न्यू एलईडी टेललाइट्स देखने को मिलने वाली है। कंपनी इसकी जो ओवरऑल डिजाइन है उससे चेंज करने वाली है, जिससे ये गाड़ी अपने कॉम्पिटिशन को बीट कर सके और इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में सर्वाइव कर सके। तो यही कुछ गाड़ी है जो कि इस साल यानी कि 2021 में इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में लॉन्च होने वाली है। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इसी तरह की गाड़ी से रिलेटेड न्यू वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you, have a nice day.